प्रिय छात्र छात्राओं, सुप्रभात। आज की कक्षा में मैं उपस्थित हूँ आप सबों के समक्ष शब्द विचार का भाग दो के साथ। आज हम पढ़ेंगे रचना या बनावट के आधार पर शब्द भेद, यानी रचना या बनावट के आधार पर शब्द के भेद। चलिए आइए जानते हैं। रचना या बनावट के आधार पर शब्द के तीन भेद हैं। कितने भेद हैं? तीन भेद। पहला रूढ़, दूसरा यौगिक और तीसरा योगरूढ़। यानी रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योगरूढ़ शब्द। आइए अब सबसे पहले हम जानते हैं रूढ़ शब्द को कि रूढ़ शब्द किसे कहते हैं। ऐसे शब्द जो किसी विशेष अर्थ में प्रयोग होते हैं परंतु उनके खंडों, खंड अर्थात टुकड़ा, खंडों यानी टुकड़ों का कोई अर्थ नहीं होता, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें रूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे माता, पुस्तक, घर आदि। अब आप देख सकते हैं कि माता को यदि अलग कर देते हैं, दो भागों में बांट देते हैं, संधि विच्छेद कर देते हैं माता का, तो क्या होता है? यदि हम माता को दो भाग में बांटते हैं तो माँ अलग हो जाता है और ता अलग हो जाता है, जिसमें दो में से किसी एक का भी कोई अर्थ नहीं रह जाता है। नहीं रह जाता है ना? ठीक उसी प्रकार पुस्तक के साथ भी है और घर के साथ भी है। चलिए आइए अब जानते हैं हम यौगिक शब्द को। संख्या दो, यौगिक शब्द। ऐसे शब्द जो शब्दांशों के मेल से बनते हैं और जो इन शब्दांशों का अर्थ होता है वही उस शब्द का भी अर्थ होता है, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें यौगिक शब्द कहते हैं। अब आइए देखते हैं हम यौगिक शब्द का उदाहरण। अब पुस्तक जोड़ आलय है ना, पुस्तकालय। तो अर्थ आप स्पष्ट यहाँ हो रहा है, क्या है परिभाषा में आप देख सकते हैं। ऐसे शब्द जो शब्दांशों के मेल से बनते हैं, शब्दांशों के मेल से बने हुए हैं, पुस्तकालय, पुस्तक जोड़ आलय। और जो इन शब्दांशों का अर्थ होता है वही उस शब्द का भी अर्थ होता है। यहाँ स्पष्ट हो रहा है, पुस्तक जोड़ आलय बराबर पुस्तकालय, यानी अर्थात पुस्तकों का घर। ठीक है बच्चों, आइए अब देखिए, देव जोड़ दूत बराबर देवदूत। देवदूत का अर्थ होता है देवों का दूत। अब राज जोड़ महल बराबर राजमहल। राजमहल का क्या अर्थ होता है बच्चों? राजमहल का अर्थ होता है राजा का महल। आइए अब हम जानते हैं तीसरा योगरूढ़ शब्द।
तो आइए जानते हैं हम योगरूढ़ शब्द की परिभाषा को। जिस यौगिक शब्द से किसी रूढ़ अथवा यानी या विशेष अर्थ का बोध होता है, उसे हम क्या कहते हैं? उसे योगरूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे अब पंकज है, पंकज बना कैसे? तो पंक जोड़ जौ बराबर पंकज। अर्थ क्या है? कीचड़ में जन्म लेने वाला। यानी पंकज किसका पर्यायवाची है? पंकज पर्यायवाची है कमल का। अब पीतांबर, पीत जोर अंबर बराबर पीतांबर होता है। इसका अर्थ होता है पीला वस्त्र। पीत यानी पीला और अंबर यानी वस्त्र। तो आज आपने जाना रचना या बनावट के आधार पर शब्द के भेद। धन्यवाद बच्चों।